फरीदाबाद में भी बारिश के मौसम से जलभराव जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। प्रशासन की तरफ से पुख्ता इंतजामों के वादे किए गए थे, लेकिन आपको दिखाई दे रहा है कि किस तरह से प्रशासन के दावे यहाँ पर भी बिल्कुल धूमिल होते दिखाई देते हैं। किस तरीके से जो जलभराव की स्थिति है शहर के मेन रास्ते पे, मेन रोड पे बनी हुई है। नालियों का गंदा पानी रोड पे जमा हो गया है। आने जाने वाले सवारियों को और यात्रियों को बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, क्योंकि पानी बिल्कुल इस तरीके से भरा हुआ है जैसे कि यहाँ पे कोई बाढ़ वगैरह आ गई हो। तो ऐसा आलम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। फरीदाबाद में भी बारिश के मौसम से जलभराव जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई है। प्रशासन की तरफ से पुख्ता इंतजामों के वादे किए गए थे, लेकिन आपको दिखाई दे रहा है कि किस तरह से प्रशासन के दावे यहाँ पर भी बिल्कुल धूमिल होते दिखाई देते हैं। किस तरीके से जो जलभराव की स्थिति है शहर के मेन रास्ते पे, मेन रोड पे बनी हुई है। नालियों का गंदा पानी रोड पे जमा हो गया है। आने जाने वाले सवारियों को और यात्रियों को बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, क्योंकि पानी बिल्कुल इस तरीके से भरा हुआ है जैसे कि यहाँ पे कोई बाढ़ वगैरह आ गई हो। तो ऐसा आलम आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। बच्चों के स्कूल 23 जुलाई से खुलेंगे। कोरोना से बचाव के साथ छठी से 8वीं कक्षा के स्कूल 23 जुलाई से खुलेंगे। कोरोना की दूसरी लहर के चलते कई माह से बंद छठी से 8वीं कक्षा तक के स्कूल 23 जुलाई से खुलेंगे। इससे पहले 16 जुलाई से 9वीं व 12वीं तक के स्कूल खोले गए थे। जिला अधिकारी ऋतु चौधरी के अनुसार इन कक्षाओं का खुलने का समय सुबह 9 बजे का रहेगा। जिला शिक्षा अधिकारी के अनुसार जो विद्यार्थी ऑनलाइन स्टडी करना चाहते हैं उनके लिए ऑनलाइन पढ़ाई भी जारी रहेगी। विद्यार्थियों के लिए स्कूल का समय 9 से 12 बजे तक का रहेगा। सभी विद्यार्थियों का तापमान व हाजिरी रोज अवसर ऐप पर अपलोड की जाएगी। अगली खबर पलवल से है। National Coordination Committee Electricity Employees and Engineers के आह्वान पर सोमवार को All Haryana Power Corporation Worker Union की ओर से पलवल डिवीजन स्तर पर प्रदर्शन किया गया। इस दौरान प्रदर्शनकारियों को संबोधित कर प्रदेश उप महासचिव जितेंद्र तेवतिया ने कहा कि केंद्र सरकार बिजली संशोधन बिल 2021 को मानसून सत्र में लागू करेगी। इससे बिजली आम आदमी तक पहुंच जाएगी और जो आम आदमी तक बिजली की परेशानियां हैं वो भी सॉल्व की जाएंगी। यह बिल जनविरोधी, किसान, गरीब और कर्मचारियों के खिलाफ और पूंजीपतियों को फायदा पहुंचाने वाला है। यदि केंद्र सरकार ने इस बिल को लागू किया तो 10 अगस्त से 15 लाख बिजली कर्मचारी और इंजीनियर मिलकर राष्ट्रव्यापी हड़ताल कर सकते हैं। सर्कल सचिव राजेश शर्मा और यूनिट प्रधान राजकुमार डागर ने बताया कि राज्य सरकार लगातार सभी सरकारी विभागों का निजीकरण करवा रही है, इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अगली खबर पलवल से ये है। हरियाणा में भाभी को ब्लैकमेल कर देवर ने 3 साल तक रेप किया, केस दर्ज किया गया है। हरियाणा के पलवल में जिले में देवर भाभी का रिश्ता उस समय तार तार हो गया जब एक युवक द्वारा अपनी भाभी को ब्लैकमेल कर 3 वर्ष तक दुष्कर्म किया गया। थाना प्रभारी आनंद कुमार ने बताया कि 27 वर्षीय महिला ने शिकायत दर्ज कराई है कि उसकी अपने पति के साथ अनबन रहती थी। लगभग 3 वर्ष से देवर अमर का पीड़िता के घर पे आना जाना है। वर्ष 2018 में अमर ने पीड़िता व उसके पति की अनबन का फायदा उठाते हुए साथ दुष्कर्म किया, जिसके बाद अमर पीड़िता से कहने लगा कि की उसने वीडियो बना ली है। इस वीडियो के आधार पर अमर ब्लैकमेल कर पीड़िता के साथ तभी से दुष्कर्म करता आ रहा है। 15 से 20 दिन पूर्व अमर ने एक ऑडियो रिकॉर्डिंग भेजी, जिसका पता पीड़ित के घर वालों को लग गया। जिसके बाद अमर ने कहा कि अभी तो ऑडियो रिकॉर्डिंग भेजी है, वह वीडियो रिकॉर्डिंग भी भेज देगा। जिसके बाद पीड़िता ने अमर के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज करा दी। के 2 साल बाद भी नहीं हुआ शुरू जिमखाना क्लब। 3 मार्च 2019 में सीएम मनोहर लाल ने जिमखाना क्लब का उद्घाटन किया था। करीब 1.75 एकड़ जमीन पर बने जिमखाना क्लब पर लगभग 5 करोड़ रुपए की लागत आई थी, लेकिन प्रशासन की उदासीनता कहें या लापरवाही, 2 साल पहले उद्घाटन करने के बाद भी शहर में स्थित सेक्टर 12 में जिमखाना क्लब शुरू नहीं हुआ है। इस कारण करोड़ों की लागत से बनकर तैयार हुआ जिमखाना क्लब का लोगों को फायदा नहीं मिल रहा है, इसलिए लोगों में भी रोष है। फरीदाबाद से है, ऑनलाइन ठगी गिरोह के 2 सदस्य गिरफ्तार किए गए हैं। Bank कर्मचारी बन लोन दिलाने का झांसा देकर करते थे ठगी। एनसीआर में 30 से ज़्यादा वारदातों को दे चुके हैं अंजाम। फरीदाबाद में रहने वाले व्यक्ति से ही की थी 1.80 लाख की धोखाधड़ी। पुलिस ने रिमांड के बाद आरोपी को जेल भेज दिया है। अगली खबर फरीदाबाद से ही है। दोस्त कोरोना से अस्पताल में लड़ रहा था जंग, साथी अपने दोस्तों के साथ मिलकर घर से रुपए व गहने चोरी करके ले गया। 4 को गिरफ्तार किया जा चुका है। ये मामला फरीदाबाद से है। पुलिस ने रुपए व जेवरात बरामद कर चारों आरोपियों को जेल भेज दिया है और उन्हें कोर्ट में पेश किया गया है। कोरोना पीड़ित मित्र के घर से 11 लाख रुपए गहने चोरी करके ले गया। दोस्त इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती था, तभी इस वारदात को अंजाम दिया गया। NIT CIA शाखा व सूरजकुंड थाने की पुलिस ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए मुख्य आरोपी अंकुर व 3 अन्य को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के अनुसार घटना जून की है। सूरजकुंड थाना क्षेत्र निवासी संजय इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती था। उसके दोस्त अंकुर पर भरोसा कर उसने अपना घर उसके भरोसे छोड़ दिया। एक दिन दोस्त की तबीयत बिगड़ गई और उसकी नीयत भी बिगड़ गई। उसने दोस्त संजय के घर से 11 लाख रुपए और सोने के जेवरात चोरी कर लिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ और चर्चित खबरों के साथ। तब तक इसी तरह वीडियो और चैनल के साथ अपना प्यार और सहयोग बनाए रखें। वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।